आर्थिक भुगुल का अन्य प्राकृतिक विज्ञानों से संबंद उशेप और हम चर्चा कर रहे हैं। हम देखते हैं कि विज्ञान दो प्रकारके हैं। पहला जो वर्ग है वो है समाजिक विज्ञान और दूसरे वर्ग के अंतरगत आता है प्राक्रितिक विज्ञान इन दोनों ही विज्ञानों से आर्थिक विज्ञान का गनिष्ट संबन्ध है समजिक विज्ञान में इतिहास अड़्ज सास्त्र समाज सास्त्र राजनित्ती सास्त्र आदी प्राक्रितिक विज्ञान में देखने को मिलते हैं समाजिक विज्ञान प्राक्रितिक विज्ञानों में प्राणी विज्ञान रसाइन विज्ञान भोतिक शास्त्र गनित आदि उसे प्राकृतिक विज्ञान है तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि दो तरह के विज्ञान है प्राकृतिक विज्ञान और सांस्कृतिक विज्ञान इन दोनों ही विज्ञानों से आर्थ सास्त्र का प्रत्यक सुप से संबंध है उस संबंध की चर्चा हम आज के इस विज्ञान में करेंगे आर्थिक भुगोल और आर्थ सास्त्र का बहुत ही गनिष्ट संबंध है आर्थिक भुगोल में तथा आर्थ सास्त्र में दोनों में ही आर्थिक क्रियाओं का अध्यन किया जाता है लेकिन उनके अध्यन का जो दृष्टिकोन है वो अलग अलग तरिके से है अर्थ सास्त्र जो आर्थिक क्रियाएं, जो हमने पांच प्रकार की आर्थिक क्रियाएं देखी, उनके सिद्धान्तिक पक्स पर अत्यधिक बल देता है जबकि आर्थिक भुगोल इन क्रियाओं के आनुभविक पक्स पर अत्यधिक बल देता है अर्ज सास्त्र में उत्वपादन, प्रक्रिया, विनिमे, वित्रण और उपभोग की जो प्रक्रिया हैं उनके आधारबुद पक्सों का अध्यन किया जाता है और उनका विशलेशन किया जाता है इनी तीनों उत्वपादन, विनिमे, वित्रण और उपभोग का अध्यन आर्थिक भुगोल में भी किया जाता है लेकिन आर्थिक भुगोल में उनका स्थान के संदर्ब में अध्यन किया जाता है कि कौन से स्थान पर ये क्रियाएं उत्वपादन होता है विनिमे, उत्रण क की जो है उसको स्पेस के संदर में अध्यन किया जाता है आर्थिक क्रियाओं के आर्थिक पक्ष का अध्यन आर्थिक भूगूल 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 आ आर्धिक भूगोन और अर्द्च सहट्र दोनों गनिस्ट संबंद है। दोनों का मूझ एक ही है, पढ़ने या अध्यन का दृश्टिकोन है वो भातिबाति है, यह आर्धिक भूगोन स्थानिक संदर्ब में कब कैसे क्यों कहां का अध्यन करता है और अर्थ सास्त्र जो है उन आर्थिक प्रक्याओं के लाब, हानी के संदर्ब में उनके सिद्धान्तों का अध्यन करता है आर्थिक भुगोल और राजनिती सास्त्र का गनिष्ट संबन्ध है आर्थिक भुगोल आर्थिक क्रियाओं का अध्यन है उनके धरातल पर आर्थिक क्रियाओं और धरातल के अंतर संबन्धों का अध्यन है राजनीति सास्त्त्र में राज्य, उसकी राजनीतिक वेवस्त अंतरराश्थरी राजनीति और राजनीतिक पहलूओं का अध्यन जो है राजनीति सास्त्र में किया जाता है राजनिती सास्त्र में अनेक क्रियाओं का जो राजन्यों नेक क्रियाओं का अनेक क्रियाओं इन में आर्थिक क्रियाओं का समुचित ग्यान दिलाता है आर्थिक भुगुल में संसादनू के बारे में धिन किया जता है उनकी मात्रा, उनके मुल्यांकन का कार्य आर्थिक भुगुल करता है इन संसादनू का उप्योग कैसे हो इसके बारे में राजनितिक वेवस्ता या राजनितिक यह की इच्छा शक्ति पर निर्वर है, कि वो इन अननलों का उप्योग कैसे करे, हम देख रहे हैं कि वर्तमान राजनिति में पूरा संविश के जो देश है, वो संसादुनों की होड प्राप्ति की होड लगी हुई है. दक्षनी चीन सागर या मद्धी एशिया जहां प्राकृतिक गेस और तेल के बंडार है उनको प्राप्त करने के लिए चाहे जलमार्गों पर या दुर्गम से दुर्गम स्तानों पर जो संसाधन है इसी तरह से उत्री दुरू सागर अंटार्क्रिका माधी जहां अपार कनी स संसाधन भरे हुएं हैं वो भी राजनीटिक्यों की नजर में है और उन सब संसाधनों का अध्यन जो है खमार्थिक वगोल में करते हैं समाजिक विग्यानों में समाज सास्त्र, समाजिक विग्यान में एक मेत्तपुर्ण विशे है समाज, एम उसके अंतर संबंदों का जो अद्धिन है वो समाज सास्त्र में किया जपता है समाज की बनावट, रिती रिवाज, खान पान, परमपराएं अलग-अलग शत्रों में अलग-अलग प्रकार की है उन सभी का अध्यन जो है समाज सास्त्र में किया जाता है समाज सास्त्र समाजिक क्रियाओं का अध्यन करता है यह साथी उन सामजिक क्रियाओं पर आर्थिक क्रियाओं के पढ़ने वाले प्रभाव का अध्यन समास्तास्त्र में किया जाता है आर्थिक भुगोल चुकि आर्थिक क्रियाओं का अध्यन करने वाला विश्य है लेकिन इन आर्थिक क्रियाओं पर समजिक क्रियाओं का विशेश प्रुभाव पड़ता है उस प्रुभाव का अध्यन आर्थिक भुगोल में किया जाता है चुकि व्यत्ति अपनी आर्थिक क्रियाएं समाज के द्वारा निर्धारित नियमों के अनुकूल करता है और उनी परमपराओं का के अनुसान आर्थिक क्रियाएं करता है तो समाजिक क्रियाओं का आर्थिक क्रियाओं पर क्या प्रभाव पड़ता है इसका अध्यन आर्थिक गोल में किया जाता है गरीबी, असिक्षा, कुपोशन, तीवर, जनसंख्या वरद्धी जैसी सामाजिक व्याधियों या सामाजिक बुराईयों का ध्यन समाज सास्तर में किया जाता है इन समाजिक बुराईयों को दूर करने के लिए समाज का समाजिक विकास होना चाहिए और वो समाजिक विकास आर्थिक विकास पर निर्भर है और आर्थिक विकास तभी संभव होगा जब हम आर्थिक भुगूल या आर्थिक रूप से हमें उपलब्द संसादनों पर अध्यन अध्यापन पर जोड़ देंगे हम कह सकते हैं कि समाज, सास्त्र और आर्थिक भुगूल दोनों का गनिस्ट संबंध है समजिक क्रियाएं आर्थिक क्रियाओं को प्रभाईद करती है और आर्थिक क्रियाओं के परिणाम सरूप समजिक विकास या उस समाज का विकास होगा उसमें जो है उस क्षेत्र की ज identities क्या है उसका रहन सैन, खान-पान और उनमें जो है गरीबी जिक्षा, कुपोशन जैसी जो व्यादियां है वो दूर होगी और जो अर्द विक्सित या अल्प विक्सित रास्ट्र है या समाज है वो विकास सील और विक्सित समाज की और बढ़ेगा साथियों हम लोगों हमने आज आर्थिक भुगूल का अन्नी विज्ञानों से संबंद कर विशे पर अधिन किया इसमें हमने केवल समाजिक विज्ञानों आर्चसास, समाजसास, इतिहास और राजनिती विज्ञान का आर्थिक भुगूल से क्या संबंद है उसके बारे में हमने चर्चा की इस पर हमारे परिक्षाओं में या अनेक प्रकार के प्रशन आते हैं तो छोटे प्रशनों में आर्थिक भुगूल और समाजसास्तर का क्या संबंद है 20 शब्दों में लिखिए या पचास शब्दों में आर्थिक भुगूल और समासास्त्र का क्या संबंध है इस पर टिपणी कीजिए साथी इको आर्थ सास्त्र और आर्थिक भुगूल के गनिस्ट संबंधों की व्याख्या कीजिए अर्शासरो राजनितिव ज्यान के गनिष्ट संबंदों की व्याख्या कीजिए या इन दोनों में कैसा संबंद है इस पर विवरण दीजिए एक बड़ा प्रश्ण आर्थिक भुगूल का सामाजिक विज्यानों से संबंद है इस पर विस्तार से लेख लिखिए यह आप लोगों का ग्रह कारिया है इससे कर लिजिए आप लोग इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको आगे भी इस विशे पर आर्थिक भुगूल पर तथा भुगूल के अन्य साखाओं पर आपको बहुती लाबदाएक व्याख्यान देखने को मिलेंगे आप इसका लाब उठाईए